Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे। सो, आज की वीडियो में मैं आपके लेकर आई हूँ मैराथन ऑफ मैथमेटिक्स। ये चाहे आप CTET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या फिर PSTET के लिए, दोनों ही पेपर्स के लिए ये मैराथन आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। साथ ही में इसमें जो इंपॉर्टेंट MCQs है वो भी हम इन बिटवीन द सेशन देखेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट टॉपिक के साथ, that is nature of mathematics. तो देखिए, सबसे पहले समझने की बात है कि मैथमेटिक्स जो सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स बेसिकली है क्या, इसको हम कहते हैं साइंस ऑफ कैलकुलेशंस। ठीक है, तो इसके नेचर के बारे में अगर हम डिस्कस करें, फर्स्ट इज इंटीग्रेटेड। अब देखिए, जैसे हम कहते हैं कि स्कूल में जो भी सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं वो ऐसे नहीं है कि उनका इंडिविजुअल, उनको डील किया जाता है, दूसरे सब्जेक्ट के साथ उनको रिलेट करके पढ़ाया जाता है, तो वो इंटीग्रेटेड होते हैं। इसी तरह से अगर हम मैथमेटिक्स की बात करें तो ये भी क्या है, इंटीग्रेटेड है, इंटर रिलेटेड है दूसरे सब्जेक्ट्स के साथ, ऐसे नहीं है कि बिल्कुल अलग है। अगर देखिए आप साइंस पढ़ रहे हो, साइंस में भी अगर आप कैलकुलेशंस कर रहे हो, वो किसका पार्ट है, मैथमेटिक्स का पार्ट है। ठीक है, आपके पेपर चेकिंग हो रही है, हिंदी की चेकिंग हो रही है, पंजाबी की, जो भी लैंग्वेज कुछ भी है आपका, ठीक है, पेपर चेकिंग हो रही है, मार्क्स लग रहे हैं आपके, मार्क्स ऐड हो रहे हैं, हर सब्जेक्ट में, हर फील्ड में मैथमेटिक्स की ज़रूरत है। ठीक है, कहीं भी ये ऐसा नहीं है फील्ड जो मैथमेटिक्स जिसमें अपना रोल प्ले ना कर रहा हो। सो, सबसे पहला पॉइंट हमारा इंटीग्रेटेड, सेकंड इज लॉजिकल। अब देखिए, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें सारे फंक्शंस जो भी ऑपरेशंस हमने करने होते हैं वो लॉजिक के बेस पर होते हैं। ठीक है, ये सिचुएशन ऐसे है तो इतना नंबर है, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करना है, ऐसे डिवाइड करना है, बॉडमास रूल होता है। ठीक है, सारी चीज़ें क्या है, पूरा लॉजिकल कॉन्सेप्ट है। देन उसके बाद हम कहते हैं कि ये इसमें एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है। जब आपको बोला जाए कि बेटा सिक्सटीन इंटू नाइन कितने होते हैं, ठीक है, तो आपके माइंड में ऐसे तो नहीं है कि आप कोई एक्चुअल पिक्चर के बारे में सोच रहे हो, आपके माइंड में एब्स्ट्रैक्ट मल्टीप्लिकेशन चलती है, या फिर आप टेबल डॉजिंग सोचते हो फिर उसका आंसर देते हो। ठीक है, नेक्स्ट है mathematics has its own language. ये नेक्स्ट स्लाइड में आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा क्लियर होगा। तो मैथमेटिक्स की लैंग्वेज क्या है, इसके अपने सिंबल्स होते हैं, ठीक है, अपने रूल्स होते हैं, अपने प्रिंसिपल्स होते हैं। हम कहते हैं like plus, minus, multiply and divide, ये चार सिंबल्स जो मेन अरिथमेटिक सिंबल्स हैं मैथमेटिक्स के। ठीक है, उसके बाद हम कहते हैं रूल्स होते हैं, इसमें बॉडमास रूल है, थ्योरम्स हैं, हाइपोथेसिस हैं। तो मैथमेटिक्स की अपनी एक लैंग्वेज है। ठीक है, सो नेक्स्ट देखिए पॉइंट नंबर फाइव क्या है, this is based on deductive reasoning. इस पर आप स्टार मार्क कर लो, क्योंकि मैथमेटिक्स में कुछ भी आप करते हो, फॉर एग्जांपल आपने कोई आपको राइट एंगल ट्रायंगल दे दी गई है, ठीक है, यहाँ पे राइट एंगल बन रहा है, तो पाइथागोरस थ्योरम अगर आपको पहले पता होगी ना कि अगर आपने हाइपोटेन्यूज की वैल्यू निकालनी है तो base square plus perpendicular square, उसका स्क्वायर रूट करेंगे तो आपके पास हाइपोटेन्यूज आएगा। तो पहले इसमें आपको रूल्स बताए जाते हैं, फिर आप उसकी एग्जाम्पल्स करते हैं। ठीक है, कोई भी ट्रायंगल ले लो, हम कहते हैं कि ट्रायंगल आप ले लो या फिर स्क्वायर ले लो, कोई भी शेप ले लो, उसका एरिया कैसे निकालोगे या फिर उसका पेरीमीटर आप कैसे निकालोगे, पहले आपको फॉर्मूला पता होगा, फिर आप उसकी वैल्यूज उसमें पुट करोगे। तो डिडक्टिव रीजनिंग यहाँ पे यूज होती है। और ये क्वेश्चन आया भी हुआ है कि मैथमेटिक्स की जो कैलकुलेशंस हैं, मैथमेटिक्स किस पर बेस्ड है, that is based on deductive है। आपको इंडक्टिव भी देखिए ऑप्शन में पक्का दिया होगा, लेकिन यहाँ पर रूल्स पहले बताए जाते हैं, फिर उनके बेसिस पर कैलकुलेशन पार्ट बढ़ता है, ठीक है। तो ये बहुत मेन पॉइंट है। नेक्स्ट देखिए, मैथमेटिक्स में जो कॉन्सेप्ट्स हैं इसकी नेचर में, वो क्या है, सीरीज में चलते हैं। ऐसे नहीं है कि पहले आप हाई लेवल की चीज़ सीखोगे फिर लो लेवल की चीज़ सीखोगे। इसमें one by one step by step सारी चीज़ें चलती हैं। पहले आप बेसिक ऑपरेशन सीखोगे, प्लस क्या होता है, माइनस बच्चे करना सीखते हैं, ठीक है। नंबर से स्टार्ट होता है, पहले नंबर वन टू थ्री काउंटिंग सीखते हो, फिर नेक्स्ट आप इनको जो है प्लस करना, वन डिजिट नंबर, फिर two digit number, three digit number, इस तरह से स्टेप बाय स्टेप सीरीज में चलता है सब कुछ, सीक्वेंस वाइज चलता है, ठीक है। फिर आप इसके रूल्स सीखोगे कि बॉडमास रूल होता है, पहले हमने ब्रैकेट को, फिर ऑफ को, फिर division, multiplication, addition and subtraction, इस तरह से क्वेश्चन में जो हमें इक्वेशन दी हुई है उसको सॉल्व करना है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप सब कुछ होता है। Then the last point is very common, जो सभी को पता है, नेचर ऑफ मैथमेटिक्स, कि ये प्रैक्टिकल इन नेचर है, ठीक है। मैं अक्सर एग्जांपल देती हूँ जब भी मैथमेटिक्स की बात करते हैं कि अगर आप सब्जी खरीदने भी लगते हो ना, वहाँ पर भी अगर एक किलो की सब्जी आपकी पचास रुपए की है तो आधा किलो की कितने की होगी, ठीक है, ढाई सौ ग्राम की सब्जी कितने की होगी, वहाँ पर भी तो मैथमेटिक्स चल रही है। वो जो सब्जी वाले होते हैं वो कोई पढ़े लिखे थोड़ी होते हैं, लेकिन वो मैथमेटिक्स को पूरी ब्रिलियंटली यूज़ करते हैं, है ना। सौ ग्राम भी इधर उधर नहीं होने देते वो तोल भाव में। क्लियर हो गया? तो प्रैक्टिकल इन नेचर है मैथमेटिक्स। सो यहाँ पर हमारा नेचर ऑफ मैथमेटिक्स, ये जो पॉइंट्स है आपको ध्यान में रखने हैं, क्योंकि जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह से इन चीज़ों का जो कॉन्सेप्ट है वो यूज़ होता है। नेक्स्ट देखिए हमारे पास है place of mathematics in school curriculum, second topic है हमारा। अब देखिए स्कूल में जो करिकुलम होता है, हमारा जो सिलेबस होता है या कंटेंट जो पढ़ाया जाता है, उसमें मैथमेटिक्स की क्या इंपॉर्टेंस है। अब मैथमेटिक्स डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरह से मैथमेटिक्स स्कूल में पढ़ाया जाना चाहिए, इस तरह के क्वेश्चन जो है ना रिलेट करके पूछे गए हैं और पूछे भी जाते हैं। तो वही चीज़ जो जो मेन चीज़ें हैं ना, मैं वो आपके लिए पेडागॉजी में लेकर आई हूँ। ऐसे नहीं है कि हमने पूरी डिटेल में डिस्कस करनी है, जो कंप्लीट मेन पॉइंट्स हैं, कॉन्सेप्ट मेन है, वो चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। बाकी हम क्वेश्चंस की जो प्रैक्टिस है वो डेफिनेटली करेंगे। सो देखिए फर्स्ट चीज़ की मैथमेटिक्स को रिलेट करके पढ़ाया जाना चाहिए डे टू डे लाइफ में। अब देखिए मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो या तो बच्चों का फेवरेट होगा या बच्चे उससे डरते होंगे, ठीक है। दो ही ऑप्शंस होती हैं मैथमेटिक्स के रिलेटेड, इंटरमीडिएट ऑप्शन इसमें होती नहीं है। या तो बच्चों को मैथमेटिक्स पसंद होगा क्योंकि उनको आता है, वो चीज़ों को समझ के करते हैं, या फिर जो बच्चे उनको प्रैक्टिकली सोच कर नहीं करते, ठीक है। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस का चैप्टर है, बच्चे उसको इतना डरते हैं करने के लिए, लेकिन अगर आप उसको एक्चुअल चीज़ के रिलेट करके सीखो तो वो कुछ भी नहीं है उसमें, ठीक है। सो, इसको रिलेट करना चाहिए डे टू डे लाइफ में, while teaching and while understanding that, both situations में, ठीक है। Then it gives practical knowledge. Practical knowledge definitely हमें देते हैं। हम सभी शॉपिंग के लिए जाते हैं, शोरूम्स में जाते हैं, वहाँ पर हमारा लिखा होता है कि एम आर पी इतना है, आपको डिस्काउंट इतना दे दिया तो आपकी जो प्राइस है वो इतनी है। तो ये सारा कंसेप्ट कहाँ पे है, प्रॉफिट एंड लॉस का चैप्टर ही तो है, ठीक है। अगर आप कंस्ट्रक्शन की बात करें, कंस्ट्रक्शन फील्ड की, तो इसकी जो हमने हाइट बनानी है, ठीक है, कोई आप बिल्डिंग बना रहे हैं, कोई उसकी शेप्स बनानी है, तो कितना एरिया कवर होगा, कितनी कंक्रीट उसमें डलेगी, सारी चीज़ें क्या हैं, मैथमेटिक्स सभी चीज़ों के अंदर पूरा जड़ तक फैला हुआ है। तो प्रैक्टिकल नॉलेज बच्चों को देता है। Then it gives the overall all round, हम कहते हैं कि डेवलपमेंट होती है बच्चों की इसके साथ। तो मेन पॉइंट हमने प्लेस ऑफ मैथमेटिक्स में क्या सीखा है कि किस तरह से पढ़ाया जाना चाहिए मैथमेटिक्स और ये कितना इम्पोर्टेंट है। तो देखिए इसमें हमने एक बात जो मेन सीखी है कि इसको हमने पढ़ाई की तरह नहीं करना है, इसको डे टू डे लाइफ की तरह समझ के करना है, सिचुएशंस के साथ रिलेट करके करना है और इसको प्रैक्टिकली सोच कर करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए लैंग्वेज ऑफ मैथमेटिक्स। मैंने नेचर में आपको बताया था कि मैथमेटिक्स की अपनी एक लैंग्वेज होती है। तो लैंग्वेज किस तरह से होती है, सबसे पहले हम इसमें टर्म्स सीखते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि अगर इंग्लिश सीखने लगो तो सबसे पहले आपके बेसिक जो साउंड्स होती हैं, फोनेटिक्स में हमने किया था, साउंड्स होती हैं, ठीक है। फिर हमारे अल्फ़ाबेट स्टार्ट होते हैं, फिर वर्ड्स होते हैं, फिर सेंटेंसेस होते हैं, फिर हमारे पैराग्राफ्स होते हैं, फिर हमारी स्टोरीज एंड सो ऑन, ठीक है, वो चीज़ चलती रहती है। उसी तरह से मैथमेटिक्स की अपनी लैंग्वेज है। सबसे पहले टर्म्स सीखते हैं, फिर उसके कॉन्सेप्ट होते हैं कि कॉन्सेप्ट में आप लोग डिस्कस करते हो कि भाई ये सारी चीज़ें होती हैं, ये आ, अगर आप कोई भी टॉपिक करवाना चाहते हो, बच्चों को ट्रायंगल करवाना चाहते हो तो टू डी शेप्स करवाओगे, ठीक है, थ्री डी शेप्स करवाओगे कि ये टू डी का पार्ट है। फिर फॉर्मूला करवाएंगे हम, जब एक चीज़ का कॉन्सेप्ट समझा दिया, जैसे हमने मैथ्स के कंटेंट पोर्शन में डिस्कस किया था ना सारे ट्रायंगल की, पहले आपको बताया ट्रायंगल कितने टाइप्स के होते हैं, कॉन्सेप्ट उसका समझाया, फिर फॉर्मूले बताए, इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो पेरीमीटर है वो उसका फॉर्मूला क्या है, स्क्वायर का पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या है, ठीक है, वो सारी चीज़ें। फिर उसके बाद आती है टर्न प्रिंसिपल्स की, प्रिंसिपल्स डेवलप होते हैं। देन फर्दर जो सिंबल्स की प्रॉपर यूज़ है, कहाँ पर किस तरह से चीज़ों को कंबाइन करके सीखना है, सिंबलाइज करना है, वो सारी चीज़ें इस तरह से चलती हैं इन सीक्वेंस इन ऑर्डर।
ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई। सो नेक्स्ट देखिए हमारे पास इसमें है evaluation in mathematics. So fourth topic है हमारा इवैल्यूएशन, और जैसे कि इसको हम काफ़ी बार डिस्कस भी कर चुके हैं, तो आज फिर मैं आपके साथ ये मैराथन में लेकर आई हूँ। तो this is continuous and comprehensive evaluation. अब देखिए इसको कॉन्टिन्यूस क्यों कहते हैं, बेसिकली जो इवैल्यूएशन है ना वो दो तरह से की जाती है, two types, first is scholastic, second is co scholastic. ठीक है, बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि मैम ये फोर टाइप्स की है क्या, तो इस तरह से नहीं होता है। ये मैंने आपको बताया कि कॉन्टिन्यूस क्यों कहते हैं इसको, लेकिन जो इवैल्यूएशन है वो दो एरियाज में डिवाइड किया है उनको। वो क्या है, फर्स्ट इज स्कोलास्टिक एरिया, जहाँ पर आपके सारे सब्जेक्ट को देखा जाता है, सब्जेक्ट की नॉलेज को देखा जाता है, ठीक है। तो सेकंड है हमारा co scholastic areas, that is other than subjects, जहाँ पे हम कहते हैं कि आपके प्लेइंग एरियाज आ जाते हैं, ठीक है, आपके जो लेजर टाइम एक्टिविटीज़ हैं वो आ जाती हैं, life skill related, health related activities, पढ़ाई को छोड़ के, ठीक है, आपको जो बुक्स प्रोवाइड की जाती है ना उसको छोड़ के स्कूल में जो भी एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं उसको इवेलुएट करना, ठीक है। तो वो एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, को स्कोलास्टिक एक्टिविटीज़, ठीक है, यानी कि स्कोलास्टिक एक्टिविटीज़ का साथी को स्कोलास्टिक, जैसे हम बोलते हैं ना कोलीग्स, जो हमारे कोलीग्स हैं हमारे साथी, तो सब्जेक्ट एरियाज के साथी कौन से होते हैं, बच्चों को थोड़ा डेवलप ओवरऑल करना है, बच्चों की होलिस्टिक डेवलपमेंट करनी है, ठीक है, ऑल राउंड डेवलपमेंट करनी है बच्चों की, तो वो डेवलप कैसे करेंगे अगर उनको हम इवेलुएट करेंगे, टाइम टू टाइम फीडबैक देंगे। क्लियर हो गई ये चीज़। देखिए तो को स्कोलास्टिक एरियाज कौन से होते हैं, लाइफ स्किल्स होते हैं, वर्क एजुकेशन होती है, बच्चों को वेस्ट मटेरियल से चीज़ें बनानी सिखाई जाती हैं, कुकरी क्लासेस होती हैं, और भी आर्ट एंड आर्ट की एजुकेशन होती है, फिर attitudes and values, visual and performing arts, ठीक है, मड से पॉट्स बनाने, काफ़ी कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं। Then is health and physical education, sports के रिलेटेड आपकी कोई गेम फेवरेट होगी, बच्चे आगे स्पोर्ट्स में बढ़ना चाहते हैं तो वो अपनी कोई ऐसी फील्ड को चूज़ करना चाहते हैं तो उनको एक्सपोजर मिले स्कूल में ही, इसलिए को स्कोलास्टिक एक्टिविटीज़ जो हैं ये करवाई जाती हैं, और करवाई जाती है तो नेचुरली इनको इवेलुएट भी करना होता है। अब देखिए जो हमारी स्कोलास्टिक एक्टिविटीज़ है ना, स्कोलास्टिक एरिया जो हमारा है, यहाँ पर हम दो तरह की हम कहते हैं कि हमारी असेसमेंट होती है। फर्स्ट इज फॉर्मेटिव असेसमेंट, जिसको हम बोलते हैं FA, and second is summative assessment, जिसको हम बोलते हैं SA। इसको टर्म एंड एग्जाम्स भी कहते हैं, टर्म एंड असेसमेंट भी कहते हैं, क्योंकि ये टर्म के एंड में करवाई जाती है, ठीक है। वहाँ तक मैं अभी आती हूँ, पहले आप ये देखो फॉर्मेटिव को क्या कहते हैं, असेसमेंट फॉर लर्निंग।
यानी कि लर्निंग जब चलती है while it is going on, यानी कि ये क्या है, एक प्रोसेस जब चलता है ना तब फॉर्मेटिव असेसमेंट होती है। जब लर्निंग चल रही है बच्चों की तब उनको फीडबैक दें, उनको देखें कि किस तरह से कहाँ पे मिस्टेक्स हो रही हैं, ताकि फाइनली जब उनका समेटिव इवेल्युएशन हो तो उनके मार्क्स अच्छे आए, उनका ग्रेड अच्छा आए, ठीक है। तो ये क्या होता है, समेटिव असेसमेंट ऑफ लर्निंग। कितनी लर्निंग बच्चों ने की है उसको असेस करना, सिर्फ बच्चों की लर्निंग ही नहीं, टीचिंग की, टीचर्स ने कितना अच्छे से पढ़ाया है, नेचुरली बच्चों के मार्क्स वो भी तो दर्शाएंगे। तो समेटिव क्या होता है, this is product, this is not process. Process होता है जो चल रही है चीज़, उसके दौरान जो असेसमेंट की जाती है वो फॉर्मेटिव होती है। और जब फाइनल आपका होता, होता है, लाइक आप CTET की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, आप ये मैं बोलती हूँ कि आप भी मेरे साथ एमसीक्यूज अटेम्प्ट करो तो आपको पता लगेगा कितने मार्क्स आप लोगों ने अटेम्प्ट किए, ठीक है, अटेन किए, वो हो गया आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट। लेकिन जब आप फाइनल CTET के पेपर में बैठोगे तो वो आपका क्या होगा, समेटिव असेसमेंट एक तरह से, ठीक है। समझ में आ गया ये कॉन्सेप्ट। इसको टर्म एंड हम एग्जाम्स भी इसमें लेते हैं। और देखिए इसकी जो वेटेज होती है ना फॉर्मेटिव असेसमेंट की, ये 40% होती है और समेटिव की होती है आपकी 60%। जब फाइनल रिपोर्ट कार्ड पे वेटेज, अ, मार्क्स चढ़ते हैं, ठीक है, मार्क्स लगाए जाते हैं, तो 40% फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स जुड़ते हैं और 60% समेटिव असेसमेंट के मार्क्स लगते हैं, ठीक है। तो ये करवाने के भी काफ़ी सारे टूल्स एंड टेक्निक्स होते हैं जो हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। देखिए ब्लूम्स टैक्सोनॉमी, इसका नेम सबसे पहले ब्लूम टैक्सोनॉमी क्यों पड़ा, टैक्सोनॉमी का मीनिंग होता है क्लासिफिकेशन, यानी कि वर्गीकरण करना, ठीक है। और ब्लूम टैक्सोनॉमी इसलिए पड़ा क्योंकि ये जो फ्रेमवर्क है ना, ये दिया था बेंजामिन ब्लूम ने इन द ईयर ऑफ 1956, ठीक है। सबसे पहले हम दो चीज़ें डिस्कस करेंगे इसमें जो इन्होंने लेवल्स दिए हैं। एक तो 1956 में जो बेंजामिन ब्लूम ने दिया था, उसके बाद इसको फिर से रिवाइज किया गया था 2001 में, ठीक है। उसमें कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेगी, हम दोनों चीज़ों को प्रॉपर डिस्कस करेंगे। सो फर्स्टली देखिए ब्लूम्स टैक्सोनॉमी क्या है। Basically it is a classification system used to define and distinguish different levels of human cognition. कोई भी पर्सन इस, ये बेसिकली क्या है ना, लर्निंग के बेसिस पर है सारी चीज़। कोई भी बच्चा किसी चीज़ को किस तरह से लर्न करेगा, ह्यूमन कॉग्निशन में आता है ये। तो इसमें थ्री हम चीज़ें देखते हैं, that is thinking, learning and understanding. Cognition क्या है, मेंटल प्रोसेसेस हैं सारी। किसी चीज़ को आप कैसे सोचेंगे, दिमाग से सोचेंगे, ठीक है, उसको याद करेंगे, समझ में आएगा फिर याद करेंगे या फिर उसके बारे में सोचेंगे, ठीक है। Everything is related to human cognition.
नेक्स्ट देखिए, इन्होंने हमें थ्री लर्निंग डोमेन्स दिए हैं। ये कहते हैं कि कोई भी पर्सन है, अगर वो किसी चीज़ को लर्न करना चाहता है तो थ्री डोमेन्स होती हैं उसकी। Basically first is cognitive domain, जो जिसको हम ज्ञानात्मक पक्ष कहते हैं, ये हमारे दिमाग के साथ रिलेटेड है। अगर आप कोई भी चीज़ देखिए, ये सेशन आप अटेंड कर रहे हैं, यहाँ पर आप पढ़ना चाहते हैं, तो आपकी मेंटल पावर जो है ना वो यूज़ होती है, मेंटल एबिलिटी आपकी कॉग्निटिव पावर यूज़ होती है, फिर ही तो आप चीज़ों को समझते हैं, उसको लर्न करते हैं। सेकंड क्या है आपकी affective domain. Affective domain is related to your emotions, ठीक है। Cognitive domain is related to mind, to brain, to mental activities, and affective domain आपकी इमोशनल एस्पेक्ट के साथ रिलेटेड होती है। तो अब आप ये अगर सेशन देख रहे हैं तो ऐसे तो नहीं है कि आप फ्री बैठे हो तो आप ये ब्लूम्स टैक्सोनॉमी पढ़ रहे हो, आपका कोई मोटिव है, आपकी अफेक्टिव डोमेन क्या है कि आपने CTET का पेपर क्लियर करना है या फिर पीटेट का पेपर क्लियर करना है, ठीक है, या फिर आप कोई भी टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स जो है उसमें आप अच्छे मार्क्स लेना चाहते हैं, तो आपका इमोशन जुड़ा हुआ है, इसलिए आप ये सेशन देख रहे हैं, इसको लर्न कर रहे हैं, इसको समझ रहे हैं। Then third is the psychomotor domain. ये बेसिकली uh, हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ के साथ रिलेट होता है, यानी कि आप इस वीडियो को अगर सिर्फ सुनेंगे और बोलेंगे कि हमने पेपर देने नहीं जाना, हमें पेपर घर पे ला दो, हम यहीं पे बस मैं बोली जाऊंगा और आप आंसर्स टिक करते जाना, ठीक है, यानी कि आप कुछ भी नहीं करना चाहते, क्रियात्मक पक्ष इसको कहते हैं कि आप कोई क्रिया नहीं करना चाहते, बिल्कुल लेजीनेस आपके अंदर है। वीडियो सुन ली, ठीक है, आपने फिर बोल दिया, लेकिन सेंटर तक तो जाना पड़ेगा ना पेपर देने। अगर अब तो देखिए सीबीटी मोड में है तो आपको कंप्यूटर पे सीखना तो पड़ेगा ना पेपर को किस तरह से अटेम्प्ट करते हैं। जब तक आप कोई आ, खुद से फिजिकल वर्क करने की कोशिश नहीं करेंगे, आप चीज़ों को सीख नहीं सकते। हम कहते हैं कि प्रैक्टिकल चीज़ें भी आना आपको ज़रूरी है। ये तीनों के तीनों डोमेन्स जो हैं ये बेंजामिन ब्लूम ने दिए थे और हम अब इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। देखिए अफेक्टिव और साइको मोटर डोमेन में तो इतना ही है जितना मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि मैं आपको मोटिवेट करूंगी कि बेटा आप अच्छे से पढ़ो, ठीक है, तो आप मार्क्स अच्छे ले पाओगे, ठीक है, पास तो आप कर ही जाओगे I am sure, तो मार्क्स आपके अच्छे आएंगे, अच्छी आपको जॉब मिल जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या है, मैं आपको मोटिवेट कर रही हूँ, it means ये किसके अंडर आती हैं, अफेक्टिव डोमेन के अंदर, ठीक है। अब देखिए कॉग्निटिव डोमेन मेन है जो इन्होंने लेवल्स दिए हैं, ये हम देख सकते हैं इन्होंने छः जो है लेवल्स दिए हैं फ्रॉम बॉटम टू टॉप, ठीक है, इस तरह से ये सीक्वेंस चलता है। तो बेंजामिन ब्लूम ने 1956 में जो ऑर्डर दिया है, सबसे पहले होता है उसमें knowledge, then is comprehension, then is application, then is analysis, synthesis and final जो टॉप पर है उसको रखा है इवैल्यूएशन। अब देखिए इस चीज़ को समझाने के लिए ना मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, बिल्कुल लाइव एग्जांपल है। अगर आपने मेरा कल का सेशन अटेंड किया है तो आपको ये बड़ी अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। तो कल जब हमने डिस्कस किया था सेशन में, तो मैंने बिल्कुल एंड में आपको बताया था कि आज के दिन हम ब्लूम्स टेक्सोनॉमी करेंगे और हो सके तो कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रीहेंसिव इवेल्युएशन भी करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको कल ये नॉलेज दे दी कि हम आज ब्लूम्स टेक्सोनॉमी पढ़ने वाले हैं, तो ये चीज़ आपको पता लग गई। क्या मैंने आपको ब्लूम्स टेक्सोनॉमी के बारे में कुछ भी बताया कि ये क्या होती है, नहीं होती है? नहीं, ठीक है। तो नॉलेज का मतलब क्या है, सिर्फ आपको पता होना कि ये चीज़ हमने करनी है, उसके डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको कुछ नहीं पता। उसके बाद लेवल आता है देखिए कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन मीन्स जो चीज़ मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप उस चीज़ को पढ़ रहे हो, उस चीज़ को समझ रहे हो, अंडरस्टैंड कर रहे हो, ठीक है। तो ये हो गया कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन का मीनिंग ही होता है उस चीज़ को डिटेल में जान लेना। फिर होता है एप्लीकेशन। अब देखिए इस सेशन के, जब ये सेशन कंप्लीट हो जाएगा ना, आई I mean mean, जब ये थ्योरी पार्ट कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसको अप्लाई करेंगे, एप्लीकेशन करेंगे, कैसे इसके रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया इसका एप्लीकेशन। फिर आप एनालाइज करोगे, क्या एनालाइज करोगे कि ये जो ब्लूम्स टेक्सोनॉमी है ये सिर्फ इंग्लिश पेडागॉजी में नहीं आ रही, ये मैथ्स में भी आ रही है, ये सीडीपी का भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। एनालाइज करोगे इस तरह से। आप देखिए अपने मैथमेटिक्स में भी क्वेश्चंस को जो है इसी सीक्वेंस में फॉलो करते हैं। एनालिसिस क्या होता है कि छोटे छोटे टुकड़ों में हम किसी चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं, उसको उस पर विश्लेषण कर रहे हैं। देन इज़ द सिंथेसिस, जो चीज़ें हमने सारी पढ़ी हैं, जब आप पेपर देने जाओगे सारी चीज़ें आपने वीडियोस एक एक टॉपिक की दे, देखी हैं, ठीक है, उसको समझा है। फिर आप क्या करोगे, उन सभी चीज़ों को सिंथेसाइज करोगे, यानी कि आप सीडीपी प्लस आपके माइंड में इंग्लिश चलेगी, प्लस आपके माइंड में जो है अगर आपने मैथ लिया है मैथ चलेगा, प्लस आपके माइंड में साइंस चलेगी। ये सारी चीज़ें पहले आपने एनालिसिस करके पढ़ी थी ना, टुकड़ों में पढ़ी थी। फिर आप जब पेपर देने जाओगे अपने सीटेट का तो इन चीज़ों को आप सिंथेसाइज कर दोगे, अपने माइंड में सभी को ले आओगे, क्योंकि आपने पेपर में सभी सेक्शंस अटेम्प्ट करने हैं। सिंथेसाइज मीन्स जो आपने ब्रेक डाउन किया था उसको एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन में आपने कंबाइन कर लिया। देन फाइनल क्या है कि जब आपका सीटेट का पेपर हो गया देन वो इवेलुएट होगा और आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा, होपफुली बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो वो फाइनल स्टेप इन्होंने क्या किया है, इवेलुएशन, ठीक है। ये कंसेप्ट पूरा समझ में आ गया। अब ये देखिए बिल्कुल इस तरह से चलता है, बॉटम टू अप अप्रोच जैसे हम करते हैं ना कि सबसे पहले बच्चों को नॉलेज मिलेगी, फिर वो चीज़ों को अच्छे से समझेंगे, फिर अप्लाई करेंगे, फिर उसको एनालाइज करेंगे, सिंथेसाइज करेंगे एंड इवेलुएट होगी उनकी जो भी इंफॉर्मेशन है या उन्होंने अपना पेपर वगैरह जो भी दिया है। तो ये तो है 1956 वाला। अब जो रिवाइज किया गया है देखिए इसमें क्या कंपैरिजन आप देख सकते हैं। नॉलेज को इन्होंने चेंज कर दिया रिमेंबर में, 2001 का बता रही हूँ मैं। उसके बाद ये पिक्चर कुछ इस तरह से आपकी बन गई है डायग्राम, ठीक है। वो ट्रायंगल पुरानी 1956 वाली है और ये वाली 2001 वाली है। नॉलेज को इन्होंने कर दिया रिमेंबर कि आपको याद रखना है कि आज के सेशन में हम ये करने वाले हैं। फिर आपने सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड किया जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, फिर हम इसको अप्लाई करेंगे। देखिए इनका मीनिंग सेम चल रहा है, मीनिंग सेम चल रहा है, कहाँ पे फ़र्क पड़ेगा मैं आपको बताती हूँ। अप्लाई करेंगे जब हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे कि कौन सा आपको थ्योरी अच्छे से समझ में आई है नहीं आई है। फिर आप एनालाइज करेंगे, यहाँ पे एनालिसिस था, यहाँ पे एनालाइज हो गया, ठीक है। एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे एप्लीकेशन वर्ड था, यहाँ पे अप्लाई हो गया, नाम हर चीज़ का चेंज कर दिया। अब मेन डिफरेंस कहाँ पे आया, जो ऊपर के दो माले हैं इस बिल्डिंग के, यानी कि दो ऊपर के दो लेवल्स हैं, तो ये क्या है, देखिए इवैल्यूएशन इसमें टॉप में था, इन्होंने इवैल्यूएशन को यहाँ पर लेकर आए कि बच्चा इवैल्यूएट, इवैल्यूएशन होगी, फिर क्रिएट होगी एक नई नॉलेज, एक नया नई चीज़ अपने आप में क्रिएट होगी, ठीक है। तो क्रिएट को इन्होंने टॉप मोस्ट जगह पर रखा है। अब देखिए इनमें भी हम कहते हैं ना कि ये स्किल्स होते हैं, तो जो बेंजामिन ने दिए थे 1956 में, बेसिकली हम इन्हीं पर देखेंगे क्योंकि यही मीनिंग इनका सेम ही है। तो ये जो पहले नीचे के तीन लेवल्स हैं इनको हम कहते हैं कि ये लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स हैं। बच्चों को इन्फॉर्मेशन पता है, उन्होंने समझ ली, ठीक है, उसको अप्लाई कर लिया, यहाँ तक का लेवल ईजी है। इसके बाद उस चीज़ को एनालाइज करना, सिंथेसाइज करना, फिर इवेलुएट, ये क्या होते हैं हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। अब देखिए पिछले साल जो आपका सीबीटी मोड में पेपर हुआ था ना, इस पर काफ़ी क्वेश्चंस आपको सीटेट में भी देखने को मिले थे। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि जहाँ पर आपकी थिंकिंग एबिलिटी कम लगती है वो है आपके लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स, और वो कौन से लेवल्स में आते हैं, नॉलेज में, कॉम्प्रिहेंशन एंड एप्लीकेशन में। उसके बाद आपके जो हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स हैं, इसको हम हॉट्स एंड लॉट्स के नाम से जानते हैं, ठीक है, दोनों नाम आपको पता होने चाहिए। तो हॉट्स में क्या आता है, एनालाइज करना, सिंथेसाइज करना एंड देन इज इवेल्युएशन. ये तीनों की तीनों चीज़ें ना हम कहते हैं कि ऊपर के लेवल की हैं, जो बंदे ज़्यादा डीपली सोच सकते हैं इन चीज़ों के बारे में। सो थ्योरी आपको देखिए अच्छे से समझ में आ गई। अब इसके रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो हम वन बाय वन देखते हैं, और देखिए आपने मेरे साथ ये सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और सेशन के एंड में मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने सही आंसर किए। So starting with question number one, who developed the taxonomy of educational objectives? तो ये हमें पता है किसने डेवलप की है, ब्लूम ने, यानी कि बेंजामिन ब्लूम ने। तो देखिए एक क्वेश्चन और आ सकता है कि ये जो टेक्सोनॉमी दी है ये किस पर बेस, बेस्ड है, ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव्स पर बेस्ड है, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स पर बेस्ड है। तो ये ऑप्शन भी आपको याद रखनी है इन केस अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो। Now next question number two, In 2001 the revised version of Bloom's taxonomy was provided by. अब देखिए 1956 में जो टैक्सोनॉमी आई थी वो ब्लूम्स ने दी थी, ठीक है। इसके बाद जब रिवाइज की गई 2001 में तो ये किन्नों ने दी थी, that is option D, Loren Anderson and David Krathwohl, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखने हैं ये नेम्स। देन क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, the doing aspect of behaviour falls in the dash learning, ठीक है। कौन सी डोमेन के अंदर फॉल करता है? सबसे पहले तो देखिए हमारी जो बिहेवियरल डोमेन है ना, ये तो डोमेन ही नहीं है, तीन डोमेन्स दी हैं ब्लूम ने। First was cognitive, second is affective and third is psychomotor domain, ठीक है। तो हमारी जो डूइंग एस्पेक्ट है, डूइंग मीन्स कुछ करना, खुद से फिजिकल वर्क करना, तो that is psychomotor domain of learning. Option 1 क्या है correct answer. Next question number 4 देखिए, in which order the levels of taxonomy are followed. हमने देखिए किया है टैक्सोनॉमी किस तरह से फॉलो करती है, लोअर टू हायर लेवल, ठीक है। लोअर ऑर्डर स्किल्स हैं नीचे के तीन लेवल्स, फिर ऊपर के तीन क्या हैं, हॉट्स हैं, नीचे के लॉर्ड्स हैं, ऊपर वाले हॉट्स, हायर ऑर्डर स्किल्स, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्या है हमारी correct answer, that is from lower to higher order thinking skills, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number 5, teachers are advised to involve their learners in group activities because besides facilitating learning they also help in. बच्चों को टीचर्स ग्रुप एक्टिविटीज में क्यों इन्वॉल्व करते हैं? एक रीज़न तो उन्होंने बता दिया कि लर्निंग अच्छी होती है, दूसरा रीज़न क्या है? दूसरा रीज़न है सोशलाइजेशन, क्योंकि जब हम किसी के साथ काम करते हैं, बच्चों के जहाँ पे भी ग्रुप की बात आती है ना, वहाँ पे हमारे जो सोशल वैल्यूज़ हैं वो इनकलकेट होती हैं, तो सोशलाइजेशन के भी उसमें हेल्प होती है, ठीक है। सो ऑप्शन 1 क्या है correct answer. Next question number 6, thinking is essentially. अब सोचना, थिंकिंग ये कहाँ पे है? दिस इज, हमें पता है absolutely this is a cognitive activity. Thinking है, लर्निंग है, अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है। ये सारी एक्टिविटीज किसकी है? हमारी कॉग्निटिव एक्टिविटी की है। So option 4 is the correct answer. Question number 7, what is development of human potentialities in education? Human की पोटेंशियलिटीज अगर हम एजुकेशन में देखें तो वो क्या होगी? क्या वो इंडिविजुअल एम है, वो सोशल एम है, individual as well as social aim है, या फिर स्पेसिफिक एम है? तो ये देखिए क्या होगा, जो हम कहते हैं कि बंदे की जो पोटेंशियल है वो एजुकेशन के बेसिस पे अगर हम देखें वो individual as well as social aim को सेटिस्फाई करती हैं। सिर्फ इंडिविजुअल एम नहीं है, सिर्फ सोशल एम नहीं है, दोनों ही हैं। सो ऑप्शन 3 क्या है correct answer.
Next question number 8, preparing the child for future life as an aim of education is preparing the child for. अब देखिए बच्चे को अगर फ्यूचर लाइफ के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो, अ, क्या है, as an aim of education, तो बच्चे को किस चीज़ के लिए हमें प्रिपेयर करना है, that is for facing all kinds of emergencies and situations of future life. सिर्फ हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए प्रिपेयर नहीं करना है, कोई वोकेशन के लिए प्रिपेयर नहीं करना है, लेकिन जो भी टास्क, जो भी सिचुएशन बच्चे के सामने लाइफ में इंस्टेंट आती हैं, ठीक है, इमरजेंसीज मतलब इंस्टेंट कोई सिचुएशन बच्चे के सामने लाइफ में आती है, फ्यूचर में आती है, चाहे वो मैरिटल इश्यूज हैं, ठीक है, आपके, अ, कोई भी इश्यूज हैं, आपके वोकेशन इश्यूज हैं, या फिर कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो बच्चा उसको फेस कर सके, इतनी उसमें कैपेबिलिटी हो, ठीक है, तो वो क्या है, option 3, facing all kinds of emergencies and situations of future life. Situations में देखिए हम सिर्फ नेगेटिव को नहीं पॉजिटिव को भी इंक्लूड करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 9, teaching should aim at enhancing children's natural desire and strategies to learn, या फिर reading the lessons in the text book, या फिर giving class work, homework, project work and conducting tests, या फिर both 2 and 3 given above. तो टीचिंग का बेसिकली एम क्या होता है कि वो एनहांस करे बच्चे की नेचुरल डिज़ायर को एंड स्ट्रेटजीज टू लर्न, चीज़ों को सीखना, बच्चे उसको लर्न कर सके और बच्चों के अंदर से आवाज़ें आए कि हमने ये चीज़ करनी है, हमारी खुद की डिज़ायर हो। हम कहते हैं ना मोटिवेशन हमने किया था, एक एक्सटर्नल होता है एक इंटरनल होता है। तो टीचर्स का एम, टीचिंग का एम क्या होना चाहिए कि बच्चों के अंदर जो है इंटरनल मोटिवेशन पैदा हो चीज़ों को पढ़ने के लिए, समझने के लिए, और बच्चे खुद से स्ट्रैटेजीज बना सके कि हम अगर ये डिफ़िकल्ट टास्क है तो इसको कैसे अचीव करेंगे, या फिर कोई डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है उसको लर्न करना है किस तरह से करेंगे, ठीक है। सो ऑप्शन 1 क्या है correct answer. Next question number 10, sorry, the main purpose of teaching is, teaching का मेन पर्पस क्या होता है, development of thinking power, development of reasoning power, both 1 and 2, या फिर गिविंग इंफॉर्मेशन ओनली। अब देखिए मेन पर्पस ऑफ टीचिंग क्या है, बच्चों की थिंकिंग पावर को डेवलप करना एंड रीजनिंग पावर को। सो ऑप्शन 3 क्या होगी इसकी करेक्ट आंसर, कि दोनों चीज़ों को ही टीचर्स एनहांस कर पाए। Next question number 11, question 11, as a teacher you asked your students to write an essay explaining the impact of pollution on our life. अब देखिए ये एक सिचुएशन आपको दे दी गई है कि आपने बच्चों को ऐसे लिखने को बोला किस पे, impacts of pollution on, on our lives. तो ये ब्लूम टैक्सोनॉमी का किस कॉग्निटिव लेवल को प्रॉपर सूट करता है, यानी कि which cognitive level of Bloom's taxonomy is best illustrated by this assignment. तो ये चीज़ क्या होगी, सोच के बताएं आप लोग मेरे को। चलिए क्वेश्चन 11 का आंसर आप ही करेंगे, ठीक है, ये मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी। क्वेश्चन 11 का आंसर आप बताएं कि कौन सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगी, ठीक है। फिर आपको ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर मिल जाएगा, बाद में आप लोग देखना, पहले नहीं देखना आपने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 12 की तरफ बढ़ते हैं। Defining action verb is related with which behavioural objectives? Action verb कौन सा है? डिफाइनिंग। अब एक्शन वर्ब मत सोचना कि एक्शन, एक्शन तो साइकोमोटर है, इन्होंने डिफाइनिंग वर्ड को ब्रैकेट्स में रखा है, ब्रेसेस इन्वर्टेड कॉमास में रखा है, तो डिफाइनिंग वर्ड किस बिहेवियरल ऑब्जेक्टिव के अंदर आता है? That is cognitive. Cognitive level में आता है डिफाइनिंग, किसी चीज को डिफाइन करना, ठीक है। ऑप्शन सी क्या है? Correct answer. Next question number 13, According to Bloom's taxonomy of educational objective, which of the following category does not come under cognitive domain? तो कॉग्निटिव डोमेन के अंदर हमें पता है कौन सी आती है, नॉलेज है, कॉम्प्रिहेंशन है, एप्लीकेशन है, लेकिन कंसेप्चुलाइजेशन नहीं है। सो ऑप्शन 4 हमारी क्या है? Correct answer. नॉट वाला क्वेश्चन आ गया, देखो ये कि नहीं आती है कॉग्निटिव डोमेन में, सो ऑप्शन 4 है वो answer. Next question number 14, in which level a student can be able to formulate, build, invent, create, compose, generate, derive, modify और डेवलप। ठीक है, तो इन्होंने खुद ही आंसर में आपका जो है क्वेश्चन में ही कीवर्ड छुपा दिया क्रिएट। सो इसमें है क्रिएटिंग में, क्रिएट वाली ऑप्शन में होता है कि बच्चा क्या है, नई चीज़ क्रिएट करता है, बिल्ड करता है, इन्वेंट करता है, ठीक है। जो रिवाइज्ड टेक्सोनॉमी थी, हमने कहा था 2001 वाली, तो उसके लिए ये चीज़ बोल रहे हैं, तो वहां पर क्या है, क्रिएटिंग में। ठीक हो गई ये बात, समझ आ गई। Next question number 15, in which level students will be able to describe Newton's three laws of motion to in his or her own words. ठीक है, बच्चे न्यूटन के जो तीन लॉज हैं अपनी लैंग्वेज में किस तरह समझा पाएंगे, किस लेवल की बात है वो। ब्लूम्स टेक्सोनॉमी के 6 लेवल्स हमें दिए हुए हैं, कौन से लेवल में वो चीज़ आती है, वो आती है अंडरस्टैंडिंग में। ठीक है, क्रिएटिंग में नहीं आएगी, एनालाइजिंग में नहीं आएगी, वो आएगी अंडरस्टैंडिंग में, क्योंकि अगर बच्चों को वो चीज़ समझ में आई है तभी तो वो एक्सप्लेन करेंगे। सो ऑप्शन बी क्या है, correct answer. Tools of teaching mathematics, या फिर हम इनको टीचिंग एड्स भी कहते हैं। सो देखिए आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, टूल्स हैं हमारे पास, एबेकस है, जियो बोर्ड है, GeoGebra, graph paper, dot paper, tangram है, और इसके बाद देखिए हमारे पास है Dean's block and grid paper. तो सबसे पहले हम देखते हैं एबेकस को।
सो फर्स्ट देखिए हमारे पास है अबैकस। अबैकस जो है ये जनरली हम कहते हैं कि बेसिक काउंटिंग के लिए यूज़ होता है। किसी चीज़ों को हमने नंबर्स को ऐड करना है, माइनस करना है, उन चीज़ों के लिए यूज़ होता है। ये देखिए बिल्कुल जो मेन पॉइंट्स है ना वो मैंने आप लोगों के लिए लिखे हुए हैं यहाँ पर, आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले बेसिक काउंटिंग है, फिर जो अरिथमेटिक ऑपरेशंस होते हैं यानी कि प्लस करना है, माइनस करना है, ये दो ऑपरेशंस हम अबैकस पर करते हैं, ठीक है। आप ये पिक्चर भी यहाँ पर देख पा रहे हैं अबैकस की। सो, इसके अलावा अगर हम बोलें कोई प्लेस वैल्यू है या फेस वैल्यू है, फॉर एग्जांपल आपके पास नंबर है फोर वन थ्री, तो किसी ने आपसे पूछा कि फोर की प्लेस वैल्यू क्या है, प्लेस वैल्यू क्या होगी इसकी फोर हंड्रेड, ठीक है, और इसकी फेस वैल्यू क्या है फोर की यहाँ पर, दैट इज फोर, ठीक है। फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू कैलकुलेट करना ये भी अबैकस में सिखाया जाता है। और इसके साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जो विजुअली चैलेंज्ड बच्चे होते हैं ना, उनको अबैकस के साथ जो है काउंटिंग सिखाई जाती है, क्योंकि वो उस चीज़ को टच कर सकते हैं। बीड्स होते हैं ना अबैकस में, तो वो उसको टच करके देख सकते हैं कि ये बीड नंबर वन है, टू है, ठीक है। इस तरह से जो विजुअली चैलेंज्ड बच्चे हैं वो अबैकस से उनको काउंटिंग वगैरह सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। देन उसके बाद है हमारे पास नंबर टू पर जियो बोर्ड। तो देखिए जियो बोर्ड क्या होता है ना, एक तरह से बोर्ड पर आपको पिन्स लगे होते हैं, जहाँ पर पिन्स के साथ रबड़ जो होती है हम अपनी हेयर्स में भी लगाते हैं टाई करने के लिए, तो उस रबड़ को ऐसे पिन्स पर सेट करते हैं कि अलग-अलग उससे ज्योमेट्रिकल शेप्स बनती हैं। और एक चीज़ इसमें देखने वाली कि ये सिर्फ टू डी ज्योमेट्रिकल शेप्स के लिए होता है, थ्री डी के लिए नहीं होता, ठीक है। जैसे कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, आप चाहे तो इसमें स्क्वायर बना सकते हैं रबड़ की शेप से, रेक्टेंगल बना सकते हैं, पैरेललोग्राम बना सकते हैं, ठीक है। तो डिपेंडिंग अपॉन कि आप कौन सी पिन पर रबड़ को हैंग कर रहे हैं, ठीक है, उसको टांग रहे हैं। तो इसमें भी हम क्या कह सकते हैं कि जियो बोर्ड से भी विजुअली चैलेंज जो बच्चे होते हैं तो उनको टीच किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि अगेन जियो बोर्ड क्या है, वो पिन्स को टच करके देख सकते हैं कि कौन सी ये शेप बन रही है इसमें, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन आ, आ जाए कि विजुअली चैलेंज जो बच्चे हैं उनके लिए कौन सी टीचिंग एड जो है वो बेस्ट रहती है, तो इन दोनों ऑप्शन में से अगर आपको कोई भी ऑप्शन नज़र आती है तो वही आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर बच्चे? मैं अगेन आपको रिपीट कर रही हूँ कि जो मेन पॉइंट्स हैं वो मैं आपके लिए यहाँ पर लिख कर लेकर आई हूँ, तो ये सारे पॉइंट्स आपने माइंड में रखने हैं। जैसे कि यहाँ पर है कि ये सिर्फ टू डी शेप्स के लिए है, थ्री डी शेप्स के लिए नहीं है, ठीक है। उसके बाद आता है जियो जेब्रा। जियो जेब्रा क्या है, कंप्यूटर पर या फिर आपके फ़ोन पर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जहां पर बच्चों को ज्योमेट्रिक शेप्स के बारे में सिखाया जाता है, चाहे वो टू डायमेंशनल है, थ्री डायमेंशनल शेप्स हैं। टू डायमेंशनल, थ्री डायमेंशनल, ये मैं आपको जब मैथमेटिक्स का कंटेंट करवाया था तब बहुत अच्छे से करवा चुकी हूँ। टू डायमेंशनल लाइक आपका स्क्वायर है, रेक्टेंगल है, ठीक है, ट्रायंगल है, सर्कल है। और थ्री डायमेंशनल शेप्स जहाँ पर आपकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट या फिर डेप्थ भी आ जाती है, क्यूब है, क्यूबॉइड है, स्फीयर है, क्लियर? इसमें प्रिज्म है, ऐसी चीज़ें ये सारी क्या है, थ्री डायमेंशनल फिगर्स हम कहते हैं या फिर शेप्स। तो जियोजेब्रा क्या है, कंप्यूटर पे एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके थ्रू बच्चों को शेप्स वगैरह अच्छे से सिखाई जाती हैं, ग्राफिक्स होता है, वहाँ पर प्रॉपर डिजाइनिंग होती है, बच्चे खुद से भी शेप्स को क्रिएट कर सकते हैं उस सॉफ्टवेयर के थ्रू, ठीक है। देन फोर्थ नंबर पे है हमारा ग्राफ पेपर, जो जनरली आपने देखा है ग्राफ पेपर पर हम अपने बार ग्राफ शो करते हैं। डाटा हैंडलिंग का जो हमने कंसेप्ट किया था वो भी ग्राफ पेपर पर ही यूज़ होता है। लेकिन अगर हम CTET या फिर पीटेट इसके बारे में बात करें कि ग्राफ पेपर का यूज़ किस लिए होता है, ये हम यूज़ करते हैं डेसिमल नंबर्स के साथ डील करने के लिए। चाहे तो डेसिमल नंबर्स को आपने ऐड करना है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, जो भी ऑपरेशंस डेसिमल नंबर के साथ, यानी कि वन बाई टेन हो गया, फ्रैक्शन हम बोल दे point three multiply by point five, ये सारी चीज़ें किस पर शो होती हैं, डेसिमल नंबर की ग्राफ पेपर पर। तो आपको क्वेश्चन आ जाए कि ग्राफ डेसिमल नंबर्स को अगर आप बच्चों को सिखाना चाहते हो तो कौन सा टूल या फिर टीचिंग एड यूज़ करेंगे, तो that option is your graph paper, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हमारे पास है डॉट पेपर। तो डॉट पेपर क्या होता है, एक पेपर पर आपको डॉट्स लगे नजर आएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर पिक्चर भी देख सकते हैं। इसमें बच्चों को ज्योमेट्रिकल शेप सिखाई जाती हैं और अल्फ़ाबेट्स बनाने सिखाए जाते हैं। जैसे हमने सिमेट्री का कंटेंट किया था ना, सिमेट्री मैंने आपको बताया था बी है तो इसको बिल्कुल लाइन ऑफ सिमेट्री क्या है, ये इसकी हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री है, जहां से हम एक चीज़ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, बिल्कुल इक्वल, ठीक है, सिमिलर नहीं, बिल्कुल इक्वल पार्ट्स में हम कहते हैं। तो वो क्या होती है, सिमेट्रिकल चीज़ें। तो डॉट पेपर की हेल्प से बच्चों को सिमेट्री के कॉन्सेप्ट सिखाए जाते हैं, बच्चे उससे जो है अल्फ़ाबेट्स भी सीख जाते हैं, ठीक है, और ज्योमेट्रिकल शेप्स भी उससे सिखाई जाती हैं। तो ये क्वेश्चन भी आया हुआ है कि जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स हैं ये अगर बच्चे को सिखाने हो तो उसके लिए कौन सी टीचिंग एड यूज़ होगी, that is dot paper. Next है हमारे पास टेन ग्राम। अब देखिए टेन ग्राम क्या है, ये एक तरह से इसमें ना बच्चे पिक्चर के थ्रू चीज़ों को सीखते हैं, ज्योमेट्रिकल शेप्स को सीखते हैं, अपनी इमेजिनेशन से कोई ना कोई पिक्चर बनाते हैं, कभी डक बना ली, ठीक है, हॉर्स बना लिया, जो भी शेप को वो मोल्ड करके बना सकते हैं, ठीक है, क्विज से या गेम्स से। लेकिन टेन ग्राम की जो है ना एक मेन चीज़ है, मैं एक बार इसको साइड में करती हूँ। टेन ग्राम की एक मेन चीज़ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें सेवन ज्योमेट्रिक शेप्स होती हैं। कितनी होती हैं, सेवन। सो देखिए आप पिक्चर में भी देख पा रहे हैं कि पांच तो इसमें आपको ट्रायंगल्स देखने को मिलेंगे। ट्रायंगल्स कितने हैं, पांच। एक आपको मिलेगा स्क्वायर और एक है आपका पैरेललोग्राम, ठीक है, एक है पैरेललोग्राम, पांच रेक्टेंगल मिलेंगे और वन स्क्वायर। इतनी शेप्स है, इतनी और इन्हीं शेप्स को मोल्ड करके बच्चे कुछ ना कुछ अपनी पिक्चर्स बनाते हैं, इमेजेस बनाते हैं और इसको हम बोलते हैं टैनग्राम, ठीक है। तो ज्योमेट्रिकल शेप्स के थ्रू बच्चे पिक्चर्स के थ्रू यहाँ पर चीज़ें बनानी सीखते हैं, तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। इसके बाद है हमारे पास डीन्स ब्लॉक। डीन्स ब्लॉक में क्या होता है कि ब्लॉक्स को यूज़ करके बच्चे अलग-अलग चीज़ें बनाते हैं या फिर इससे मल्टीप्लिकेशन, एडिशन भी सीख सकते हैं, जिससे हम बोलते हैं कि आपके पास आपने देखा होगा बॉडमास रूल। बॉडमास का बी ओ हटा दो और ये चारों के चारों ऑपरेशंस किस में सिखाए जाते हैं, डीन्स ब्लॉक में। ये आप पिक्चर भी देख पा रहे हैं साइड में। तो डीन्स ब्लॉक की हेल्प से बच्चे चार बेसिक जो मैथमेटिक्स के ऑपरेशंस है, that is plus, minus, multiply and divide, ये चारों के चारों करना सीखते हैं। साथ ही में किसी भी नंबर की जो प्लेस वैल्यू है वो निकाल सकते हैं। देन स्पेशल इंटेलिजेंस आती है जो हॉवर्ड ने दी है, ठीक है, अपने इंटेलिजेंस की थ्योरी में उन्होंने बताया था स्पेशल इंटेलिजेंस के बारे में। तो बच्चे डीन्स ब्लॉक के थ्रू स्पेशल इंटेलिजेंस सीखते हैं कि अगर आपके पास ये ऑब्जेक्ट्स हैं, इससे आप कौन सी शेप बना सकते हैं, शेप को किस तरह यूटिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ और है, देखिए स्पेशल इंटेलिजेंस एक तो डीन्स ब्लॉक में है, साथ ही में जो टैनग्राम है वहाँ पर भी आपकी स्पेशल इंटेलिजेंस जो है बच्चों की डेवलप होती है। इसके साथ हम कहते हैं कि बच्चों को अगर फ्रैक्शन सिखानी है, फ्रैक्शन सिखाने के लिए भी डीन्स ब्लॉक का यूज़ किया जाता है। देन द लास्ट टूल जो हमने डिस्कस करना है that is grid paper. Grid paper में क्या है, ये देखिए बिल्कुल सिमिलर होता है ग्राफ पेपर के। तो अगर हमने डेसिमल वैल्यूज़ को टीच करना है तो एक तो हम ग्राफ पेपर के थ्रू टीच कर सकते हैं, दूसरा हम ग्रिड पेपर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो ग्राफ पेपर होता है उसमें तो आपके काफ़ी सारे ब्लॉक्स होते हैं, ग्रिड पेपर में ये होता है टेन बाय टेन का पेपर होता है, ठीक है। ग्रिड पेपर और ग्राफ पेपर में बस यही डिफरेंस है। तो ये सारे के सारे टूल्स देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो इसमें किस तरह से क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं आप उसको देख पाएंगे। सो ये चीज़ अगर आपको अच्छे से समझ में आई है तो एक थम्स अप ज़रूर दिखाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारे पास है टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और क्वेश्चंस भी इसके रिलेटेड आते हैं, डायरेक्ट ही पूछ लेते हैं कि what do you mean by tall shape of mathematics. तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स का मीनिंग क्या है कि कोई भी कंसेप्ट अगर आप पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को, ठीक है, आप किसी ऑपरेशन को पढ़ाना चाहते हैं कि ये चीज़ें नंबर्स को अगर आप प्लस कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं, तो सभी कॉन्सेप्ट्स को एक दूसरे के साथ रिलेट करके बोलना, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स।
फिर माइनस और माइनस को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो वो क्या बन जाएगा, वो प्लस बन जाता है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, बच्चों को कॉन्सेप्ट्स एक दूसरे के साथ रिलेट करके सिखाना, यानी कि नथिंग इज इंडिपेंडेंट, ठीक है, सभी एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड हैं चीज़ें, रिलेट करके पढ़ाना, उसको हम कहते हैं टॉल शेप ऑफ मैथमेटिक्स, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इसमें मेथड्स ऑफ टीचिंग जो है, चार मेन मेथड्स पे आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। First is inductive, then deductive, analysis method and synthesis method. तो सबसे पहले है इंडक्टिव मेथड। देखिए ये मेथड्स जो हैं हम इंग्लिश पैडागॉजी में भी डिस्कस कर चुके हैं, हमने सीडीपी में भी सारे चीज़ें अच्छे से डिस्कस की हैं, तो बार बार ये हमारी रिवीजन भी हो रही है और पूरे पक्के हो रहे हैं ये चीज़ें, आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना इन चीज़ों को, ठीक है। इंडक्टिव मेथड में क्या होता है कि सबसे पहले आपको एग्जाम्पल बताई जाती है, फिर एग्जाम्पल से चलते चलते हम रूल की तरफ चलते हैं, ठीक है। यानी कि कोई स्पेसिफिक चीज़ जो बच्चों को पता है वहाँ से स्टार्ट करके टीचर्स मूव ऑन करते हैं एक जनरलाइजेशन की तरफ, जनरल रूल की तरफ। क्लियर हो गई ये चीज़? तो अब देखिए फॉर एग्जांपल इसकी अगर इंडक्टिव मेथड की मैं आपको एग्जांपल दूं, टीचर बोलते हैं कि अगर आप टू को टू से प्लस कीजिए कितना आ गया फोर, टू में एट प्लस कर दीजिए कितना आ गया टेन। तो ये एग्जाम्पल्स करते करते फाइनली टीचर रूल क्या बताएंगे कि अगर हम इवन नंबर्स को ऐड करें तो हमारे पास सम भी क्या होगा, उनका इवन होगा। क्लियर?
सो, देखिए ये चीज़ आपको क्लियर हो गई इंडक्टिव मेथड। उसके बाद है हमारे पास डिडक्टिव मेथड ऑफ टीचिंग। यहाँ पर बच्चों को रूल पहले बताया जाता है, फिर उसके बेसिस पर एग्जाम्पल्स करवाई जाती हैं, ठीक है। तो हमने मैथ्स में भी क्या बोला था, नेचर ऑफ मैथमेटिक्स क्या है, ये डिडक्टिव है नेचर ऑफ मैथमेटिक्स बेसिकली, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर बच्चों को पाइथागोरस की थ्योरम बतानी है, ठीक है, कि अगर कोई राइट एंगल ट्राइंगल है आपके पास, ये राइट एंगल है और ये इसका हाइपोटेन्यूज है, ये इसका बेस है और ये इसका परपेंडिकुलर है, तो आपको हाइपोटेन्यूज निकालना है। कैसे निकालेंगे, तो टीचर पहले बताएंगे बेटा ये पाइथागोरस थ्योरम होती है, इस तरह से आप इसके हाइपोटेन्यूज को निकालेंगे, फिर एग्जाम्पल्स करवाएंगे, ठीक है। अनदर एग्जाम्पल ले लेते हैं कि ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल्स का सम कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है। पहले ये बताएंगे फिर उसके बेसिस पर एग्जाम्पल्स करवाएंगे। तो ये क्या हो गया आपका डिडक्टिव मेथड, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या देखने वाली चीज़ है कि हम जनरल से स्पेसिफिक की तरफ मूव करते हैं। पहले जो जनरल चीज़ है, ठीक है, वो देखते हैं, फिर उसके रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल्स फ्रेम आउट हो सकती हैं, कोई स्पेसिफिक एग्जाम्पल है, ठीक है, वो चीज़ें हम देखते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है एनालिसिस मेथड। अब देखिए एनालिसिस मेथड में क्या होता है। एनालिसिस का बेसिकली मीनिंग क्या होता है कि बड़ी प्रॉब्लम को छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके उसको अलग अलग पार्ट्स को देखना। फॉर एग्जांपल आपको मैं मैथमेटिक्स की एग्जांपल भी देती हूँ और रियल लाइफ की भी आपको दूंगी कि आपको कोई इक्वेशन दी हुई है जिसमें एक्स और वाई की आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले आपने एक्स की वैल्यू फाइंड आउट की, फिर आपने वाई की वैल्यू फाइंड आउट की और फाइनली आपको क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि एक्स प्लस वाई करके बताओ, ठीक है। तो सबसे पहले आपने उसको दो पार्ट्स में तोड़ा कि पहले आपको एक्स की वैल्यू जाननी है, फिर वाई की वैल्यू ढूंढेंगे, फिर आप क्या करेंगे x plus y find out करेंगे, ठीक है। ये चीज़ हुई।
अगर रियल लाइफ की हम बात करें तो एनालिसिस में क्या होगा, फॉर एग्जांपल जैसे आप CTET की प्रिपेयर, अ, प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर PSTET की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आप CDP अलग से पढ़ रहे हो, CDP में कितने सारे टॉपिक्स हैं वो अलग से पढ़ रहे हो, ठीक है, मैथमेटिक्स की पेडागॉजी है वो सारे टॉपिक अलग से पढ़ रहे हो, ये आप एनालिसिस कर रहे हो। लेकिन जब आप फाइनल पेपर देने के लिए जाओगे CTET का, तो क्या आप अलग-अलग चीज़ें पढ़ रहे हो वहाँ पे? वहाँ पे आप सारी इंफॉर्मेशन को कंबाइन करके अपनी नॉलेज को यहाँ पर यूज़ कर रहे हो। इसको हम बोलते हैं सिंथेसाइज, यानी कि combining various parts to form one single solution, one single task या फिर वन सिंगल कंक्लूजन, जहाँ पर काफ़ी सारे टुकड़ों को जोड़कर एक नया प्रोडक्ट जो है बनता है, सिंथेसाइज करना। यहाँ पे हम क्या कहते हैं कि हम नोन से अननोन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए जैसे आपने CDP कर ली, सारे CDP आपको पता है, मैथ्स की पेडागॉजी आप कर चुके हैं, इंग्लिश पेडागॉजी आप कर चुके हैं, और आपको ये नहीं पता कि CTET के पेपर में कौन-कौन से पु-, क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप नोन से अननोन की तरफ चल रहे हो, ठीक है। और एनालिसिस में क्या होता है, आप अननोन से नोन की तरफ जाते हो। आपको नहीं पता कि एक्स की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू क्या है, पहले आप वो निकालोगे ना, अननोन चीज़ें हैं, फिर आप नोन की तरफ बढ़ोगे, ठीक है। ये चारों के चारों मेथड्स क्लियर हुए। तो ये देखिए चारों के चारों बहुत इंपॉर्टेंट है मैथ्स में, इन्हीं चारों के रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है पेडागॉजी में। सो, इसके बाद देखिए हमारे पास जो फाइनल टॉपिक है हमारा, अ, maths pedagogy का, that is diagnostic and remedial teaching. वैसे हम इस चीज़ को डिटेल में, अ, अलग सेशन में डिस्कस कर चुके हैं, तो वो आपको CDP में मिल जाएगा या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं टॉपिक का नेम साथ में shyna Goyal लिखकर, तो आपको ये टॉपिक इजीली मिल जाएगा। अ, तो देखिए डायग्नोस्टिक टीचिंग में क्या होता है कि जो बच्चों को कहीं पे भी प्रॉब्लम आ रही है, लर्निंग में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो कहीं पे बच्चे वीक हैं या डर लगता है सब्जेक्ट से या फिर सब्जेक्ट से दूर भागते हैं, जो भी बच्चों को प्रॉब्लम आती है, स्लो लर्नर्स हैं, यानी कि टू फाइंड लर्निंग डिफ़िकल्टीज हम ओवरऑल कह सकते हैं, ठीक है। इसमें सभी रीजंस आ जाते हैं, बच्चा स्लो लर्नर है या फिर उसे मैथमेटिक्स से ही डर लगता है या फिर वो रियल लाइफ सिचुएशंस के साथ रिलेट करके उस चीज़ को नहीं पढ़ रहा, सारे जो पॉइंट्स हैं ना वो किस में आते हैं, डायग्नोस्टिक। जैसे डॉक्टर डायग्नोज करते हैं ना पेशेंट को, वैसे टीचर्स क्या है डायग्नोज करते हैं स्टूडेंट्स को कि कहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। उस चीज़ को डायग्नोज करने तक का, अ, जो टीचिंग होती है वो हम क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक। इसमें वेरियस टेस्ट होते हैं डायग्नोस्टिक के, जिसके थ्रू हम बच्चों को देख सकते हैं कि कहाँ पे जो स्लो लर्नर्स हैं या फिर वीक स्टूडेंट्स हैं, या फिर बच्चों की इवन स्ट्रेंथ्स को देखना कि इनको डायग्नोज करना कि यहाँ पे बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो उस चीज़ को और बूस्ट अप करना, और जहाँ पे बच्चों को कमी फील हो रही है वहाँ पर टीचिंग मेथोडोलॉजी को चेंज करना या फिर उसके सुटेबल रेमेडियल मेजर्स देना, रेमेडियल टीचिंग करना।
अब सबसे पहले तो देखिए होते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट, जहाँ पे कमियाँ पता लगाते हैं कि बच्चों की लर्निंग में कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, क्या चीज़ों की उनको ज़रूरत है, गाइडेंस की ज़रूरत है या फिर हेल्प की नीड है, एक्स्ट्रा सेशंस उनको चाहिए, तो वो सारी चीज़ पता लगाकर फिर उसका सोल्यूशन जब ढूंढते हैं ना, उसको हम बोलते हैं रेमेडियल टीचिंग। जो बीमारी पता लग गई उसका सोल्यूशन करना, बीमारी दूर करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, after diagnostic teaching providing necessary help and guidance to pupils to boost their interest. अगर बच्चों का इंटरेस्ट कम है या फिर कॉन्फिडेंस लैक करते हैं वो, या फिर उनको किसी टॉपिक की नॉलेज नहीं है, किसी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है, तो उस चीज़ को दूर करना, उसको बूस्ट करना, इंटरेस्ट डेवलप करना, कॉन्फिडेंस बढ़ाना और नॉलेज बढ़ाना बच्चों की, ठीक है। और साथ ही में हम क्या कहते हैं कि सब्जेक्ट के रिलेटेड अगर बच्चे स्ट्रेस फील करते हैं कि मैथमेटिक्स, या तो मैं कहती हूँ कि बच्चों का फेवरेट होगा या फिर बच्चे उससे डरते होंगे, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट ही ऐसा है, इंटरमीडिएट ऑप्शन होती नहीं है इसमें, ठीक है। या तो बच्चे उसमें फियर या स्ट्रेस फील करेंगे या फिर कॉन्फिडेंट फील करेंगे, दो सिचुएशंस होती हैं। तो बच्चों को स्ट्रेस फ्री करना इज़ रेमेडियल टीचिंग, ठीक है। किसी सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई टॉपिक में प्रॉब्लम है तो उसको पता लगाना एंड उसका सोल्यूशन ढूंढना, इसको हम कंबाइंडली कहते हैं diagnostic and remedial teaching. So friends, यहाँ पर हमारी जो मैथ्स की पैडागॉजी है ये होती है कंप्लीट। और फ्रेंड्स, वीडियो हेल्पफुल रही हो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और देखिए साथ ही में हम इंग्लिश की हमारी जो पैडागॉजी है वो कंप्लीट हो चुकी है, सीडीपी की सारी सीरीज़ हमारी विद एमसीक्यूज कंप्लीट हो चुकी है, मैथमेटिक्स की इस सेशन के साथ हमारी जो पैडागॉजी है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। और साइंस का मैंने आपको एमसीक्यूज़ का जो है थर्टी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ का मैं एक सेशन ले चुकी हूँ और कोशिश करूँगी कि आने वाले वीडियोस में भी साइंस के जो हैं हम एमसीक्यूज़ भरकर भरपूर डिस्कस कर पाएँ। सो फ्रेंड्स, चैनल पर बने रहें और वीडियो देखने के लिए थैंक यू। तो चलिए मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में। Till then keep watching.